भागरपूर सेंटरल जेल में बंद एक कैदी की पिटाई इसकदर की गई कि इलाश कदरान अस्पताल में उसने दम तोड़ दिया वहीं परिजनों ने जेल प्रसासन पर पिटाई किये जाने का रोप लगाया है मिर्तक की सरीर पर कई जख्म और चोट के निसान भी पाये गए हैं परिजनों का कहना है कि सराब पिने के जुर्म में रवी बार को से गरफतार किया गया और सोम बार को जेल भेज दिया गया जहां उसकी बेहरमी से पिटाई की गई सोम बार को ही उसे भागलपूर के माया गन्यस्पताल में भरती कराया गया उस वक्त मनोज चौधरी को हाथ में हतकड़ी लगी हुई थी जहां अस्पताल में इलाज को दरान सुबह उसकी मौत हो गई मिर्तक की पहचान नुगच्या के खरीक थाना च्छेतर इस्थित खरीक बजार निवासी उपेंदर चौधरी के पुतर मनोज चौधरी के रूप में की गई है परिजनों का कहना है कि उसी राद भागलपूर के माया गन्यस्पताल में भरती कराना पड़ गया मनोज के सरीर पर मिले जख्म को देख कर यह सहज अंदाजा लगाया जा सकता है कि उसकी जेल के अंदर किस तरह से पिटाई की गई होगी हातों में हतकड़ी लगे मनोज को पूली सविल अच्छा में भागलपूर के माया गन्यस्पताल में चार दिनों तक इलाज चला लेकिन इलाज के दौलान है उसकी मौत हो गई परिजनों को घटना की सूचना दी गई जब परिजन अस्पताल पहुँचे तो मिर्तक के सरीर पर मिले कई जगों पर जखमार चोट के निसान से गुस्साई परिजनों ने जेल प्रसासन पर पिटाई करने और मनोज शौधरी की हत्या करने का रोप लगाया है वहीं घटना के बाद परिजनों की बीच कोहरा मचा हुआ है मिर्तक के परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है परिजन इस मामले की जाज की जाने की मांग कर रहे हैं उसी दिन संबार के दिन जेल में इनको मार करके उनके बाद यहां रख दिया अरला करके जगदीशपूर परिखन में पंचाया चुनाप का नमंकन कारे पांच में दिन भी काफी जोड सोर से हुआ पर्तियासियों के समर्थक भी काफी अधिक संख्या में पर्खन परिसर पहुँचे जहां बार-बार मायकिंग कर पर्खन परिसर में नहीं आने की आगरा करते रहें लेकिन पर्तियासी समर्थक काफी संख्या में जुटते रहें परखंड के 14 पंचायतों में से पांच में दिन 409 पर्तियासियों ने नामंकन पर्चा भरा, जिसमें मुखिया पर्तियासिय के लिए 35 पर्तियासियों नामंकन दाखिल किया, सरपंच पद के लिए 32 पर्तियासियों नामंकन दाखिल किया है, वाड पर्तियासियों के संख्या अधीक होने कारण अत्रिक्त कॉंटर की बिवस्था की गई थी। क्या रूप में देखना चाह रहे हैं, जनता का सिर्वाद है। क्या है कि सरकार जो योजना देती है, उस योजना से हमारी जनता जो बिल्कुल प्रे हो जाती है, उसको पता नहीं चलता। और पड़ते निधी जो आते हैं उस योजना के विसे में जनता को बताते नहीं है, वो बीच में रख लेते हैं। मेरा काम है कि उसको जोड़ना हो, जोड़ के सरकार का जो काम है, हम उनके आगे सामने रखें और समाज के लुप में काम करते हैं। गाँ में सब का स्वास्त अच्छा हो, सब को भरपूर, विजली मिले, पानी मिले, क्योंकि आगे जन प्रतिनी दी सोचते हैं क्या की रोड और नाला बनाया तो ये विकास है, हम नहीं मानते हैं इस विकास को, मैं मानता हूँ कि जब गाँ और समाज में सभी लोग सिक्चि और हमारे पंचायत में निरक्षर को ही न रहे, सभी साक्षर रहे, पढ़े लिखे रहे, जो कि अपने से जाकर हर कारी को करे, किसी के उपर आश्रित नहीं रहना पड़े उन्हें, हमारे पंचायत का लोग इधर उदर भटकते हैं, किसी दूसरे के पास जाते हैं किसी भी क कारी करने के लिए मैं चाहता हूं कि हमारे पंचायत के हर लोग सभी कारी अपने से करें किसी के उपर आश्रित नहीं होना पड़े और ये तभी मुमकिन है जब हमारे गाउं के सभी लोग सिक्षित हो जाएंगे किस पंचाट से हैं किस पत के लिए अमनेशन करा हैं क्या मुद्दा रहे गया है किस पंचाट से किस पत के लिए नंनेशन करा हैं पंचायत में क्या मुद्दा लेकि जाएगा? पंचायत आम चुनाव के लिए पर्खंड कारियाले में IT सेल बनाया गया है जहां सभी पर्खंड का नामंकन लोड किया जा रहा है। साधरन प्रस्तिती में तो हम लोग अच्छे तरीके से काम करते हैं लेकिन सरबर सलो होने करन त्वरित गती से कारियों का निस्पादन नहीं हो पा रहा है। जिसे पर्तियासियों का ब्योरा लोड होने में कठनाई हो रही है। पूरे देश में राष्टिय विधिक सिवाप्रधिकार की निर्देश पर अदालतों में दिवानी और फोजवडारी मामलों के साथ सुलहनीया मामलों के बढ़ते आँकोडों को कम करने के उदेश से राष्टिय लोक अदालत का आयूजण किया गया। जिसमें फौजदारी, दिवानी और सुलहनी या मामलो जैसे बैंक, टेलिफोन, बिजली और पानी की समस्याओं को अन दाइ स्पॉट निस्पादित किया गया भागलपूर के बहवार नियाले परिसर में डालसा चेर्मेन और जिला जजज सीब गोपाल मिस्रा, जिलाधिकाई सुबलत कुमार सेन और सीटी एसपी स्वर्न परभात ने संयुत रूप से दीप पजलित कर राष्टे लोक अदालत का उधगाटन किया इस दोरान अधिकारियों ने राष्टे लोक अदालत के आयोजन को आम लोगों के लिए काफी लाब धाया करार देते हुए से कानूनी प्रकिरिया में होने वाले बिलम से लोगों को जल से जल राहत दिये जाने की बात कही भागलपूर नगर निगम के सफाई वर जलकल साखा के करमशारी विगलत साथ स्तंबर से नगर निगम प्रसासन के खिलाफ धरने पर हैं राष्टिय सफाई मजदूर संग बिहार प्रदेश और बिहार राजस्थानिय निकाय करमचारी संग के बैनर तले सैकड़ों मजदूरों ने बिहार के मुख्यमंत्री, उप्पमुख्यमंत्री वर नगर एक्ट का पुतला दहन किया नगर निगम परिसर से कचहरी होते हुए सेकड़ों की संख्या में मजदूर मनाली चौक महुचे और सरकारी खिलाप नारेबाजी करते हुए पुतला दहन किया निगरानी विभाग भागलपूर प्रच्यतर के डि.अचितर के पद पर कारई रद सुनुद्र कुमार सरोज का तबादला उनुमंदल प्रूलीस पताधिकारी पुरुनिया के पदपन हो गया है इसके बाट कंबाइंड भवन इस्तित निग्रानी विभा के कारियाले में अधिकारियों वा कर्मियों ने माला पहना वा पुस्प कुछ दे कर उनको विदा किया सुरिद्र कुमार सरोज ने कुछ दिन पुरू सनहौला के पुरू मुखिया मुहमद मुस्ताग दौरा 15 लाग का गबन करने के मामले में उनको गिरहपतार किया था कटिहार के एक्षकूर्टिव इंजिनियर अर्वीन कुमार वा पुर्णिया के किस्ती पतादिकारियों कि इन्हों ने रंगे हाथ गिरहपतार किया था साथी सिच्छक नियोजन में अवेध प्रमान पत पर न्यूकते 110 सिच्छकों पर प्राथमी की दर्ज समेथ कई मामलों का उद्भे दन्वी किया है वद 2011 से यहां कारत थे आज विदाई कदरान सुरिद कुमार सरोज भाबू खो गए उन्हें का कि अप्रेल 2011 में यहां योगदान दिया अब तक ब्यूरो में रहकर ब्यूरो के कार को सच्चाई से निभाया सभी अदिकारियों और कर्मियों का सयोग मिला यहां पर सभी अच्छे हैं सहकर्मियों से जुदा हो रहा हूँ यहां से जाना कश्ट दायक है हमेशा मैं अपने कर्मियों के लिए खड़ा रहूंगा कज्रेली थाना परिसर में प्रसिच्चु डियस्पी डॉक्टर गॉरब कुमार का विदाई समहारो आयोजित किया गया कज्रेली थाना धर्ष के पद पर करीब चार महेने से योगदान से छेतर की जनता से लगाव होने से काफी संक्या में सांती समीती वग्रामिनों का जमावडा लगा रहा प्रसिच्चु डियस्पी के पद पर रहने के दुरान अविद बालू खनन परिवहन अविद सराव माफियाओं में दहसत का महौल बना रहा प्रसिच्चु डियस्पी का नया प्रस्थापना डियस्पी लॉइन ओर्डर के रूप में हुआ है